Hey kids, welcome back to Magnet Brains. मैं हूं खुशी भटनागर और आज हम पढ़ने वाले हैं आपकी class 2 hindi का चैप्टर नंबर 9, जो एक बहुत ही प्यारी सी चिड़िया के बारे में है और उस चिड़िया का नाम है बुलबुल। तो जी हाँ, इस चैप्टर में हम बुलबुल के ऊपर एक कहानी नहीं कह सकते, बुलबुल क्या होती है, वो चिड़िया कैसी होती है। अब आपको कहीं बुलबुल दिख जाएगी तो आप पहचानो वो कैसे। वैसे ही हम चिड़िया में बड़ी कंफ्यूज हो जाते हैं, चिड़िया you know ना, बर्ड्स, तो चिड़िया में बड़ी कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये वाली चिड़िया कौन सी है, इस चिड़िया का नाम क्या है। हमें लगता है सारी चिड़िया तो एक जैसी दिखती है, बस थोड़ी बहुत चिड़िया जैसे कबूतर हमको पता है कि कबूतर कैसा, पता है कबूतर कैसा होता है, तोता कैसा होता है, ये सब हमको पता है। हरे कलर का, हरे कलर का तोता होता है, मोर पता है, पर जो छोटी मोटी जैसे कोयल हो गई, मैना हो गई, बुलबुल हो गई, इन चिड़िया में हम हो जाते हैं कंफ्यूज कि कौन सी वाली कौन सी चिड़िया है। तो बुलबुल के बारे में हम इसमें पढ़ने वाले हैं कि बुलबुल को कैसे पहचानना है आपको कि वो कौन सी चिड़िया है। ठीक है, तो हम इस कहानी को या इस बुलबुल के बारे में पढ़ना शुरू करने से पहले मैं लाई हूँ पहेली का पिटारा, जिसमें आज आपके लिए एक नई और पहेली है जो कि बहुत ही बड़ी मज़ेदार पहेली होने वाली है। तो हम देख लेते हैं कि वह पहेली कौन सी है। तो आइए देखते हैं। पहेली है चार अक्षर का मेरा नाम, यानी जो भी इसका जवाब है उसमें आएंगे चार अक्षर। ठीक है, टिमटिम तारे बनाना काम, यानी उस जब उस चीज को हम जलाते हैं ना, उसे बनते हैं टिम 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 तारे। ठीक है, उसे जलाते हैं तो टिम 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 तारे बन जाते हैं। शादी उत्सव या त्योहार सब जलाएं बार बार, किसी की शादी हो या कोई उत्सव हो। और मैं बताऊं तो एक बहुत बड़ी हिंट दे देती हूँ आपको, हम इसे दीपावली में बहुत ज़्यादा उपयोग करते हैं, यानी यूज़ करते हैं इस चीज़ को। तो अब बहुत ही बड़ी हिंट दे दी है मैंने, क्योंकि इसका नाम है चार अक्षर का मेरा नाम और टिम टिम तारे बनाती है ये। और दीपावली, कोई भी उत्सव, कोई भी त्योहार जैसा कहा है, उसमें इसका उपयोग बहुत ज़्यादा होता है। तो अब आप सोचिए कि इसका जवाब क्या है। तब तक हम अपनी जो चैप्टर है उसको शुरू करते हैं और आखिरी में इसका जवाब देखते हैं क्या पहचान पाते हैं कि नहीं। ठीक है, चलिए आ जाइए। अब आना है आपको पेज नंबर 5050 पे आ जाइए, पेज नंबर 5050 पे। तो हम 5050 पे हम बुक की भी हाफ सेंचुरी कंप्लीट कर चुके हैं, चैप्टर नंबर 9 पे आ चुके हैं। तो शुरू करते हैं हम अपना चैप्टर को पढ़ना। ठीक है, क्या तुमने कभी बुलबुल देखी है? बुलबुल को पहचानने का एक सरल तरीका है, यदि तुम्हें कोई चिड़िया तेज आवाज में बोलती हुई मिले तो उसकी पूंछ को देखो। तो बुलबुल क्या तुमने कभी देखी है? अब हमने देखी तो होगी, पर हमें पता नहीं है कि वो बुलबुल थी कि भी नहीं थी। तो उसको पहचानने का एक आसान तरीका है कि जो भी चिड़िया जोर जोर से ऊंची आवाज में बोल रही हो, चू चू चू, जो भी ऊंची आवाज में बोल रही हो, वह बुलबुल हो सकती है। तो जैसी वो चिड़िया ऊंची आवाज में बोल रही है तो तुम्हें क्या देखना है, उसकी पूंछ देखनी है। उसकी पूंछ देखोगे तो यदि पूंछ के नीचे वाली जगह लाल हो तो समझ जाओ वह चिड़िया बुलबुल है। अगर पूंछ के नीचे उसका लाल रंग है तो समझ जाना कि वह चिड़िया कौन सी है, वह बुलबुल है। यानी ऊंची बोलने वाली और पूंछ में लाल रंग होने वाली चिड़िया ही बुलबुल होती है। इतना हमें समझ में आ गया। फिर क्या लिखा है, जब वह उड़े तो पूंछ का सिरा भी ध्यान से देखना। और जैसे ही बुलबुल उड़ने लगे तो उसका सिरा, यानी जो उसकी पूंछ है उसका सिरा यानी शुरुआत भी ध्यान से देखना। बुलबुल की पूंछ के सिरे का रंग सफेद होता है। तो जो वो उसकी शुरुआत है पूंछ की बुलबुल के, उसका रंग होना चाहिए सफ़ेद। जब हमारी बुलबुल उड़ती है तो हमें उसकी पूंछ देखनी है उड़ते हुए भी, और जो पूंछ की शुरुआत है वो कैसी, किस रंग की होनी चाहिए, सफ़ेद रंग की होनी चाहिए। उसका बाकी शरीर भूरा और सिर का रंग काला होता है। और बाकी बुलबुल का जो पूरा शरीर होता है वो किस रंग का होता है, भूरा। भूरा यानी ब्राउन, लाल यानी रेड, सफ़ेद यानी वाइट। और उसका जो सिर होता है, उसका जो सिर होता है वो होता है काले रंग का। तो हमें बहुत सारी चीज़ें पता चल गई बुलबुल के बारे में। क्या क्या पता चल गया कि बुलबुल जो है वो ऊंचे स्वर में, ऊंची आवाज़ में बोलती है और उसकी जो पूंछ होती है उसका आखिर का कलर जो रंग होता है वह लाल होता है, शुरू का रंग सफ़ेद होता है। उसकी पूरा जो पूरा जो शरीर होता है, पूरी जो बॉडी होती है वह भूरे यानी कि ब्राउन रंग की होती है। और उसका जो सर होता है वो किस रंग का होता है, उसका जो सर होता है वह काले रंग का होता है। अब आगे बढ़ते हैं। बुलबुल ऊंची आवाज़ में बोलती है। बुलबुल को हम लोग लोगों से कई डर नहीं लगता, तो कोई भी डर, बुलबुल जो एक ऐसी चिड़िया है जो हम लोगों से बिल्कुल नहीं डरती। बाकी चिड़िया को तो जैसे आप थोड़ी सी पैर की आवाज़ भी आ जाए तो फर से उड़ जाती हैं, पर बुलबुल को कोई डर नहीं लगता। तुम्हें शायद एक बुलबुल ऐसी भी मिले जिसके सिर पर काले रंग के कलगी हो। और बुलबुल का बुलबुल का जो सिर होता है उस पर कलगी होती है। कलगी ऐसी होती है जो चिड़िया के ऊपर इस तरह से बनी होती है, वो होती है कलगी। कुछ जैसे मोर पे भी दिखेगी इस तरह से कलगी, तो वो इनके सर पे बनी होती है। तो कुछ बुलबुल के सर पे कलगी भी होती है जो किस रंग की होगी, वह भी काले रंग की होगी। उसे सिपाही बुलबुल कहते हैं, पर उस बुलबुल का नाम थोड़ा सा बदल देते हैं, उस बुलबुल को कहते हैं सिपाही बुलबुल। ठीक है, यहाँ तक हमने पढ़ लिया है। अब हम बढ़ते हैं आगे अगले पेज पे, और अगला पेज है आपका five one fifty one page number, इस पे आ जाइए जल्दी से। चलिए अब हम पढ़ते हैं आगे। बुलबुल पीपल या बरगद के पेड़ पर कीड़े ढूंढ कर खाती है। तो बुलबुल का खाना क्या होता है, यानी छोटे कीड़े मकोड़े वो खाती है। और कौन से पेड़ों पे ज़्यादा जाती है, पीपल या फिर बरगद। पीपल होता है छोटी छोटी पत्तियों का पेड़, और बरगद होता है जिसमें अच्छी रस्सियाँ लटकी होती हैं उसकी। ठीक है, तो दोनों ही थोड़े डरावने टाइप के पेड़ होते हैं, बट पीपल और बरगद दोनों की पूजा भी की जाती है। ठीक है, वह हमारी तरह सब्जी और फल भी खाती है। और बुलबुल ना ही सिर्फ कीड़े मकोड़े बट सब्जी और फल भी खा लेती है।
अमरूद के बगीचे या मटर के खेत पर बुलबुल काफ़ी ज़ोर से हमला करती है। तो बुलबुल की दो पसंदीदा चीज़ें, एक तो अमरूद के बीज और दूसरा मटर। तो ये अमरूद और मटर के खेत पे बुलबुल जो है ज़ोर से हमला करती है। वह अपना घोंसला सूखी हुई घास और छोटे पौधों की पतली पतली जड़ों से बनाती है। तो जो उसका घोंसला रहता है बुलबुल का, वो किससे बनता है? सूखी घास, यानी पीले रंग की सूखी सूखी घास होती है उससे, और छोटे पौधों की पतली जड़ों से। जड़ों यानी जड़ क्या होती है? रूट्स। जड़ यानी रूट्स जो होती हैं, जैसे पेड़ होता है ना, पेड़ की ये रूट्स होती हैं नीचे, उसे को कहते हैं जड़ें। पर वो छोटे पौधों की छोटे पौधों की जड़ों से, छोटे पौधों की जड़ों से वो अपने घोंसला बनाती है, यानी सूखी घास और छोटे पौधों की जड़ों से वो अपना घोंसला बनाती है। घोंसला अंदर से एक सुंदर कटोरे जैसा दिखता है। जब वो घोंसला को बुन लेती, बुनना यानी सिनके बनाती है वो, तो जब वो बुन लेती है तो एक छोटे कटोरे जैसा लगता है उसका घोंसला। बुलबुल एक बार में दो या तीन अंडे देती है। बुलबुल जब अंडे देती है तो कितने देती है? दो या तीन अंडे देती है। उसके अंडे हल्के गुलाबी रंग के होते हैं। तुम उन्हें ध्यान से देखो तो तुम्हें उन पर कुछ लाल और कुछ भूरी और कुछ बैंगनी बिंदियां भी दिखाई देंगी। उनके अंडे कैसे होते हैं? थोड़े से हल्के गुलाबी यानी हल्के पिंक कलर के होते हैं और उसमें बूंदे भी कभी-कभी छोटी-छोटी बूंद, जैसे ये अंडा है इसमें छोटी-छोटी बूंद भी दिखाई देती है। किस किस कलर की? या तो कभी लाल, या तो कभी भूरी, या तो कभी बैंगनी, यानी कि कभी रेड, ब्राउन और पर्पल। तो ये है हमने कुछ पढ़ा बुलबुल के बारे में। कितनी सारी हमें बातें पता चली बुलबुल के बारे में जो हमें आज तक नहीं पता थी, और हमें बहुत ही दिक्कत होती थी पहचानने में कि कौन सी ऐसी चिड़िया है जो बुलबुल जैसी दिखती है। ठीक है, तो ये हो गया हमारा चैप्टर की रीडिंग तो हो गई ख़त्म, जिसमें हमने बुलबुल के बारे में ढेर सारे ज्ञान जो है प्राप्त किया, ढेर सारी इन्फॉर्मेशन हमें बुलबुल के बारे में पता चली। ठीक है, अब हम किसी को भी बता सकते हैं कि बुलबुल क्या है। अब हम देखते हैं बुलबुल के चैप्टर से जुड़ी हुई कुछ एक्सरसाइज। ठीक है, तो पेज नंबर 52 पे अब आपको आना है। पेज नंबर 52 पे इनमें से बुलबुल कौन है, उसके चित्र को ऊपर गोला लगाओ। तो यह बुलबुल है, यह बुलबुल है या यह बुलबुल है। तो पहला तो हमको ऐसी लग रही, एक गिलहरी भी दिख रही है, दिख रही है क्या? ये है गिलहरी, ये भी बुलबुल नहीं लग रही। तो जो भी को जो भी आपको बुलबुल लगे आपको उसी को गोला लगाना है। तो हमें कौन सी बुलबुल लग रही है? हमें यह वाली बुलबुल लग रही है, तो इस तरह से उस पर गोला लगा ले। तुमने बुलबुल को कैसे पहचाना? हमने बुलबुल को कैसे पहचान पाए? अरे हमने बुलबुल के बारे में इतनी सारी चीज़ें पढ़ ली हैं तो बुलबुल को पहचानना तो आसान हो गया है। मैंने बुलबुल को पहचाना कैसे? अब आपको यहाँ पे जगह पे उत्तर लिखना है कि कैसे पहचाना। यहाँ देखिए तो लाल कलर रंग दिख रहा होगा, पेज नंबर 52 खोले हुए हैं ना, तो आपको लाल रंग दिख रहा होगा उसकी पूंछ के नीचे, हल्की भूरी और काले रंग की उसका सिर है, भूरे रंग का उसका शरीर है। तो इससे हमें समझ में आ रहा है कि ये बुलबुल ही है। चलिए ये उत्तर आपको कहाँ, ये जगह कैसे भरनी है उत्तर से, ये हम देख लेते हैं। तो आप, मैंने बुलबुल को इसलिए पहचाना क्योंकि उसकी पूंछ के नीचे वाली जगह लाल है। तो जी हाँ, हमें यह जगह लाल दिख रही है, इसलिए हम बहुत आसानी से पहचान गए कि यह कौन सी चिड़िया है, यह बुलबुल है। मैंने बुलबुल को इसलिए पहचाना क्योंकि उसकी पूंछ के नीचे वाली जगह लाल है, जैसा कि आप उसमें देख सकते हैं। ठीक है, चलिए अब हम आते हैं अपनी एक्सरसाइज, अगली एक्सरसाइज पे। ये उत्तर आपको लिखना है वो खाली जगह पे जो मैंने अभी दिखाई थी, ठीक है, तभी हम आगे बढ़ेंगे। तो लिख लीजिए पॉज करके, फिर वीडियो को प्ले करके मेरे साथ आगे बढ़िए। तो यह ये जगह अब आपकी भर गई होगी, है ना। अब हम बढ़ते हैं आगे। सिपाही बुलबुल, सिपाही बुलबुल के बारे में हमने क्या अलग पढ़ी थी कि जो कलगी होती है बुलबुल के सिर पर, वह बुलबुल कहलाती है सिपाही बुलबुल। कलगी के बारे में भी देखा था, कलगी होती है इस तरह से। तो सिपाही बुलबुल के सर पे काले रंग की कलगी होती है। ऐसा कुछ और पक्षियों के नाम सोचो जिनके सर पर कलगी होती है। तो और भी पक्षी होते हैं, पक्षी यानी चिड़िया, चिड़िया यानी बर्ड, जिनके सर पे कलगी होती है। बताओ उन कलगी के रंग क्या होते हैं। तो यहाँ पे पक्षी के नाम लिखने हैं यानी बर्ड के नाम, और यहाँ पे उनका रंग, उनकी कलगी का सर का रंग कैसा होता है। तो आइए चलिए भरते हैं। दो और ऐसी चिड़िया होती है, एक होती है मुर्गी, मुर्गी के ऊपर भी लाल रंग की कलगी होती है, और दूसरा होता है मोर, मोर के रंग, मोर के सिर पे भी हरे रंग की कलगी होती है, यानी कि रेड और ग्रीन। तो आइए देख लेते हैं हम, यहाँ पे आपको इसी जगह पे भरना है, ठीक है, कैसे भरेंगे वो देखते हैं। तो यहाँ पे लिखिए मुर्गी और मोर, मुर्गी और मोर। मोर की कलगी होती है लाल रंग की, और मुर्गी की कलगी होती है लाल रंग की, और मोर की कलगी होती है हरे नहीं नीले रंग की। तो रेड और ब्लू यानी मुर्गी और मोर, लाल और नीला, इस तरह से भर लीजिए, ठीक है। भर के ही हम आगे बढ़ते हैं। चलिए अब बढ़ते हैं हम आगे, और आपकी जो ये वाला पेज है इसकी एक्सरसाइज पूरी कंप्लीट हो चुकी है, पेज आपका पूरा भर गया, ठीक है। अब हम बढ़ेंगे आगे, अगले पेज पे आ जाइए, page number five three fifty three, page number five three fifty three पे फटाफट से आ जाइए, ठीक है। चलिए अब हम देखते हैं अगले प्रश्न। तो कलगी वाली बुलबुल को सिपाही बुलबुल क्यों कहते होंगे? तो जो बुलबुल है उसके सर पे कलगी है, उसको हम कहते हैं सिपाही बुलबुल, पर क्यों कहते हैं? तो आइए इसका उत्तर देखिए, पर इसके में जगह नहीं है तो आपको कहाँ लिखनी है, अपनी कॉपी में इसका उत्तर लिखना है।
ठीक है, पेज नंबर 53 पे चल रहे हैं। कलगी वाली बुलबुल को सिपाही बुलबुल इसलिए कहते हैं क्योंकि सिपाहियों की तरह उसके सिर पर भी कलगी यानी टोपी लगी होती है। कलगी जो होती है वो चिड़ियाओं के लिए उनकी टोपी होती है, तो जो सिपाही होते हैं वह भी टोपी पहनते हैं, इसलिए उन्हें सिपाही बुलबुल कहा जाता है। ठीक है, तो आपको कोई पूछे कि बुलबुल सिपाही बुलबुल क्यों कहते हैं जिनके सर पे कलगी होती है, तो क्योंकि कलगी उनकी टोपी होती है, इसलिए उन्हें सिपाही बुलबुल कहा जाता है। तो यह उत्तर है आपका, इसको अपनी कॉपी में फटाफट से उतार लीजिए। ठीक है, चलिए अब हम बढ़ते हैं आगे और अगला प्रश्न पढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है, पाठ में बुलबुल के बारे में बहुत सी बातें बताई गई हैं, उनमें से कई तीन बातें लिखो। यानी जो आपका पाठ है अभी आपने पढ़ा, उसमें आपको बुलबुल के बारे में बहुत सारी चीज़ें बताई हैं कि उसके पूंछ के नीचे का रंग होता है लाल, उसका शरीर होता है भूरे रंग का, सिर होता है काले रंग का, बहुत सारी चीज़ें पता है। उनमें से कोई तीन चीज़ें आपको यहाँ पे लिखनी है। तो आइए देखते हैं, यहाँ पे आपको जगह दी हुई है तो पेंसिल से किताब में ही लिखें। तो देख लेते हैं हम इसका उत्तर। तो ये है, बुलबुल के पूंछ के नीचे वाली जगह लाल होती है, पहला ये हो गया। बुलबुल के पूंछ के सिर का रंग सफेद होता है, वो सिरे का मतलब बुलबुल के शुरू का रंग, सिरे का रंग क्या होता है, सफेद होता है। बुलबुल ऊंची आवाज में बोलती है। तो ये हो गई तीन चीजें जो हम बुलबुल के बारे में कह सकते हैं। तो फटाफट से ये तीनों बातें वह खाली जगह पे लिख लीजिए। लिखे बगैर हम आगे नहीं बढ़ेंगे, तो पॉज कीजिए, लिखिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। ठीक है, चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। तो आपकी ये वाली जगह पे आपने ऑलरेडी भर लिया होगा अभी जो मैंने बताया। अब हम आगे बढ़ेंगे, बुलबुल और तुम। बुलबुल अपना घर घास और जड़ों से बनाती है, तुम्हारा घर किन चीजों से बना है पता करो। तो मम्मी पापा से आज पूछो कि किन चीजों से बना है हमारा घर, तो हम देख लेते हैं, पर हम मैं आपको बता देती हूँ, इसका उत्तर भी आप कॉपी में लिखेंगे। कैसे लिखेंगे, इस तरह से। तो हमारा घर सीमेंट, बालू, छड़, लकड़ी इत्यादि पदार्थों से बना है। तो बहुत सारी चीज़ों के इस्तेमाल से बना है। किन किन इस्तेमालों से? सीमेंट, बालू, छड़, लकड़ी। सीमेंट होता है ग्रे सा कलर का जो सीमेंट होता है, बालू, लकड़ियों से, इन सबसे मिलकर हमारा घर बनता है। तो ये चीज़ें आप लिख लीजिए, इस उत्तर को आप अपनी कॉपी में पेंसिल से उतार लीजिए फटाफट। ठीक है, अगले प्रश्न पे उसी के नीचे एक और प्रश्न दिया है, वो प्रश्न है बुलबुल क्या खाना पसंद करती है? तुम्हें क्या क्या पसंद है? बुलबुल को क्या खाना पसंद था? कीड़े मकोड़े, फल और सब्जी। तो बुलबुल कीड़े मकोड़े, फल, सब्जी इत्यादि खाती है, है ना। और हम क्या खाते हैं? मुझे रोटी, चावल, दूध, दही, पनीर, फल इत्यादि पसंद है। ठीक है, तो बुलबुल खाती है कीड़े मकोड़े, फल और सब्जी, और हम खाते हैं रोटी, चावल, दाल, दूध, दही, हम तो सब खाते हैं। तो ये सारी चीज़ें, ये दोनों उत्तर आप अपनी कॉपी में उतार लीजिए। फिर बढ़ेंगे हम आगे, तो पॉज करिए वीडियो को और दोनों आंसर को उतार लीजिए। ठीक है, चलिए अब हम बढ़ते हैं आगे।
तो हमारा जो था ये दो क्वेश्चन अभी हमने किए हैं, पहला ये और दूसरा ये। अब तीसरा देखते हैं। बुलबुल ऊंची आवाज में बोलती है। हाँ, हमने देखा था कि बुलबुल की जो आवाज है बहुत ऊंची आवाज में बोलती है। तो तुम से कौन कौन ऊंची आवाज में बोलते हैं और कब कब? तो तुमसे कौन जोर से बोलता है, ऊंची आवाज में बोलता है और किस समय बोलता है? तो यहाँ पे आपको नाम लिखने हैं कि जैसे आप, हो सकता है आपके पिताजी, तो आप लिखेंगे यहाँ पे पिताजी, और वो कब बोलते हैं, तो आपको कभी चिल्लाना हो तो वो ऊंची आवाज में बोलते होंगे, है कि नहीं? तो हम यहाँ पे ये सारी चीज़ों को आपको भरना है, यहाँ पे नाम लिखेंगे, यहाँ पे कब कब लिखेंगे, ये कैसे भरना है, आइए साथ में भरते हैं। तो इस तरीके से आपको भरना है। सबसे पहले लिखा है पिताजी, तो किस तरह से, कब वो हम पे चिल्लाते हैं, जोर से बात करते हैं, जब मैं कोई गलती करता हूँ। जब हम कोई गलती कर देते हैं तो पिताजी यानी हमारे पापा जो हैं वो जोर से चिल्लाते हैं, है कि नहीं? फिर है छोटी बहन। छोटी बहन कब जोर से चिल्लाती है? जब वो कोई जिद कर रही होती है, जब उसकी गुड़िया खो जाती है तो वो जोर जोर से चिल्लाने लगती है, है कि नहीं? फिर है बड़े भैया। जब मैं पढ़ने के समय में खेलने चला जाता हूँ या खेलने चली जाती हूँ तो जो हमारे बड़े भैया या बड़ी दीदी होती है वो हमें जोर से चिल्लाते हैं। और दादी जी, दादी जी कब चिल्लाती हैं? जब पूजा कर रही होती हैं तो जोर जोर से पूजा करती हैं हमारी दादियाँ, तो वो जोर जोर से चिल्लाती हैं, तब ऊंची आवाज़ में बात करती हैं, चिल्लाना नहीं, ऊंची आवाज़ में बात करती हैं, बोलती हैं, ठीक है। तो इन चीज़ों को वो खाली जगह पे फटाफट से भर लीजिए, फिर हम भरते हैं, किताब में ही लिखना है, कहीं और नहीं लिखना है, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं हम आगे। तो ये वाला पेज भी आपका पूरा भर गया होगा, ये चीजें आपने अभी भर ली हैं मेरे साथ। अब हम अगले पन्ने पे आइए, तो पेज पलट लीजिए, पेज नंबर 54 पे आना है आपको, पेज नंबर 54। तो आ जाइए पेज नंबर 54 पे, तो ये वाला पेज जो है आपका खुल जाएगा। तो इसमें लिखा है हमें पहचानो। तो यहाँ पे जो चिड़िया हैं वो अपने बारे में कुछ बता रही हैं, हमें उन चिड़िया का नाम खोजना है, यानी बर्ड्स का नाम, ठीक है। तो मैं काली हूँ, मीठा गाना गाती हूँ। इसको हमें यहाँ पे इसने किसने अपने बारे में कुछ बोला है, हमें उसका नाम वहां पे लिखना है। तो आइए देखते हैं ये एक्सरसाइज हमें कैसे करनी है, ठीक है। तो जैसे कि ये लिखा है मैं काली हूँ, मीठा गाना गाती हूँ, तो वो हो गई कोयल। वो कौन सी हो गई? कोयल। कोयल क्योंकि पूरे काले रंग की होती है और बहुत मीठा गाना गाती है, तो ये वाली चिड़िया का नाम हो गया कोयल। फिर अगला देखते हैं, मैं हरा हूँ, लाल मेरी चोंच है, हरी मिर्ची खाता हूँ। तो ये जो चिड़िया है वो होती है हरे रंग की, लाल उसकी चोंच होती है और वो हरी मिर्ची खाता है। तो उस चिड़िया का नाम है तोता। क्या नाम है उस पक्षी का? तोता, ठीक है। अगला देखते हैं, सूप जैसे कान है, सूप जैसे मोटे मोटे पांव हैं, लंबे लंबे दांत हैं। तो ऐसा कौन सी चीज होती है?
जिसके सूप यानी बहुत ही लहराते हुए कैसे हैं, उसके कान हैं और मोटे मोटे पाँव हैं और बड़े बड़े दांत हैं, तो वो है हमारे हाथी मेरा साथी यानी कि हाथी। फिर आते हैं अगले पे, सिर पर ताज है दुम पर पैसे हैं, बादल देखकर नाचता हूँ। तो सिर पर ताज यानी कि ये ऐसी चिड़िया है जिसके सिर पे कलगी होती है, बादल देखते ही उसे पता चल जाता है कि बारिश होने वाली है तो वो नाचने लगता है। और उसके जो पंख हैं उस पे यानी कि उसके जो दुम है उस पे क्या बने हुए हैं, पैसे जैसा ऐसा साइन बना रहता है। तो क्या है वो चीज, वो है मोर। फिर है घरों में आता हूँ बनी चीज कुतर जाता हूँ। तो कुतरता तो कौन है, तो बहुत ही सिंपल है, ये है चूहा। तो ये हमारे हो गए सारी चीज़ों के अपने अपने बारे में इनने बताया और हमने इनका नाम खोजा। तो जो खाली जगह है फटाफट से वहाँ पे इनके नाम लिख दीजिए, ठीक है। चलिए अब हम बढ़ते हैं आगे और देखते हैं अगली एक्सरसाइज को। तो यहाँ पे आपने सारी चीज़ों के नाम जो हैं भरी दिए होंगे। हम नेक्स्ट एक्सरसाइज पे आते हैं। तो लिखा है कविता लिखो, बुलबुल या किसी और पक्षी पर कविता लिखो। तुम अपनी सहेलियों या दोस्तों के साथ मिलकर भी कविता लिख सकते हो। तो जैसे बुलबुल एक पक्षी है या फिर कोई और पक्षी के बारे में आपको एक छोटी सी चार लाइन की पोएम यानी कि कविता लिखनी है। अपने दोस्त का मदद भी, अपनी सहेलियों की मदद भी आप ले सकते हैं, अपने फ्रेंड्स की मदद से पोएम लिख सकते हैं। तो आइए देखते हैं कि ये पोएम क्या होगी, ये कविता क्या होगी। तो हमने कविता लिखी कोयल पे, आप चाहें तो यही कविता वहां लिख दें, जैसे कि कोयल रानी बड़ी सयानी, मीठे गाते सुना, गाने सुनाती है, तन की काली मन की उजली, सबके मन को भाती है। तो हमने एक छोटी सी कविता लिखी कोयल पे कि कोयल रानी बड़ी सयानी, मीठे गीत सुनाती है, तन की काली मन की उजली, सबको मन को भा, सबके मन को भाती है। तो ये वाली कविता जो खाली जगह दी है वहां पे लिख ले फटाफट से, फिर हम बढ़ेंगे आगे। वीडियो को रोक के लिखें, फिर मेरे साथ आगे बढ़े, ठीक है। चलिए अब हमारी जो ये पेज है ये भी आपने यहीं पे लिख दी होगी कविता वो वाली, तो ये पेज की भी एक्सरसाइज पूरी हुई। अब आते हैं अगले पेज पे। अगला पेज है आपका फाइव फाइव फिफ्टी फाइव। अगला पेज कौन सा है, फाइव फाइव फिफ्टी फाइव है, यानी कि ये वाला पेज। तो जैसे बुलबुल, तोता, चिड़िया, कबूतर, ये सब क्या है, ये सब पक्षी हैं। बुलबुल, तोता, चिड़िया, ये सब पक्षी हैं। तो वैसे ही नीचे लिखे चीजों के को क्या कहते हैं, जैसे कि दिया है सबसे पहले गोभी, आलू, भिंडी। गोभी, आलू, भिंडी क्या है, वह एक सब्जी है, है ना, वह क्या है, सब्जी है। फिर संतरा, केला, सेब, ये सब क्या है, ये सब फल है। फिर है गाय, हाथी, कुत्ता। गाय, हाथी, कुत्ता क्या है, ये सब जानवर है। मूंग, चना, अरहर। मूंग, चना, अरहर आपको शायद नहीं पता होगा, ये है दालें, ये सब दाल है जो हम अच्छी अच्छी दाल खाते हैं, उनके नाम है मूंग, चना और अरहर। तो ये सारी चीज़ों के नाम आप यहाँ लिख लीजिए, कैसे लिखना है ये मैं आपको बता देती हूँ।
आइए, तो इस तरह से आप लिखिए, जैसे कि गोभी, आलू, भिंडी क्या है, सब्जी है। संतरा, केला, सेब क्या है, फल है। गाय, हाथी, कुत्ता क्या है, जानवर है। और मूंग, चना और अरहर क्या है, वह एक दाल है। तो इनको लिख लीजिए तो आपका जो चैप्टर है वो भी खत्म हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब इसकी इसी के साथ हमारी जो एक्सरसाइज है वो पूरी होती है ख़त्म और हमारा चैप्टर होता है, बहुत ही प्यारा सा चैप्टर था जिसमें हमने एक बहुत ही प्यारी चिड़िया बुलबुल के बारे में बहुत सारी जानकारी जो है इकट्ठी कर ली है। इसी तरह से हम और भी चीज़ें पढ़ते रहेंगे, पर हाँ, क्योंकि इससे मैंने चैप्टर की शुरुआत में एक पहेली पूछी थी, तो क्या आप उसके जवाब के साथ तैयार हैं? मैं उसका जवाब बता दूँ तो एक बार पहेली को देख लेते हैं। चार अक्षर का मेरा नाम, टिम टिम तारे बनाना काम, शादी उत्सव या त्योहार सब जलाएं बार बार। तो इसका जवाब है फुलझड़ी। जी हाँ, फुलझड़ी मैंने जो बताया था दिवाली में हम बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं इसको, और वो टिम टिम तारे उसमें से निकलते हैं और हर त्यौहार, हर उत्सव में, हर शादी में इसका उपयोग होता है। तो उसका नाम है फुलझड़ी। तो बहुत ठीक ही नहीं मज़ेदार पहेली। तो इसी तरह मैं और भी पिटारे से ढेर सारी पहेलियाँ आपके लिए लाती रहूँगी। अब हम देख लेते हैं कि अगर Magnet Brains पे हमें कोई वीडियो या कोई टॉपिक नहीं मिलता है तो हमें क्या करना है, हमें जाना है गूगल पे, टाइप करना है Magnet Brains डॉट कॉम और सर्च करना है, तो आपका ये वाला जो पेज है वो ओपन हो जाएगा। नीचे ढेर सारी क्लासेस आपके पास आती हैं, जो भी क्लास के आप स्टूडेंट हो, पढ़ते हो, उसमें उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आपको क्लास थर्ड में पढ़ते हो, आपको क्लास थर्ड पे क्लिक करना है, तो क्लास थर्ड के सारे सब्जेक्ट्स जो हैं आपके सामने शो हो जाएंगे। जो भी सब्जेक्ट के वीडियो आपको देखने हैं आप उस पर वॉच नाउ पे क्लिक करना है। फॉर एन एग्जांपल आपको ईवीएस देखना है तो आपको वॉच नाउ पे क्लिक करना है। जैसे ही आप वॉच नाउ के ईवीएस पे क्लिक करेंगे तो आपके ईवीएस के बुक के सारे चैप्टर्स जो हैं, जैसे बुक है आपकी लुकिंग अराउंड NCERT की बुक, उसके सारे चैप्टर्स आपको लाइन से शो होंगे और आपको जो भी चैप्टर देखना है आपको उस पर क्लिक करना है। फॉर एन एग्जाम्पल आपको chapter one Poonam's day out देखना है तो आप जैसे ही उस पर क्लिक करोगे तो आपको जो चैप्टर है वो इस तरह से उसका वीडियो स्टार्ट हो जाएगा और चैप्टर से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन आपको वीडियो में मिल जाएगी। तो बहुत ही सिंपल है मैग्नेट ब्रेन पे कुछ भी फाइंड आउट करना, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा जो chapter 9 है वो भी होता है ख़त्म। Chapter 9 का नाम क्या था? उसका नाम था बुलबुल, जो बुलबुल चिड़िया के बारे में था, जिसमें हमने ढेर सारी जानकारी इकट्ठी करी बुलबुल के बारे में और ढेर सारी बहुत ही मज़ेदार एक्सरसाइज भी सॉल्व करी, साथ में सॉल्व करी, हर एक चीज़ को लिख लिया, लिख लिख के देख लिया। इसी तरह मैं और भी कहानियाँ और कविताओं के साथ आती रहूँगी, ढेर सारी पहेलियों के साथ भी आती रहूँगी। तब तक के लिए देखते रहिए Magnet Brains और करते रहिए like, subscribe and share. Thank you.